दोस्तों, ये कहानी तीन ऐसी प्यासी बहनों की है जिनकी प्यास कोई भी नहीं मिटा पाता। तो एक दिन इनके घर पर एक आदमी आता है जो इन तीनों बहनों को बारी बारी रोज पेलता रहता है, यानी कि भटाभट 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 करता रहता है। तो चलिए देखते हैं इन तीनों बहनों की कहानी को। कहानी की शुरुआत में हम इन तीनों बहनों रोजमेरी फाड़ों को देखते हैं जो कि अपने बापूजी की अस्थियों को नदी में विसर्जित कर रही होती हैं। अपने पिता की मौत के एक महीने बाद भी इन तीनों को प्रॉपर्टी नहीं मिली थी, इसीलिए इन तीनों ने अपने वकील के पास बैठक लगा दी और कहा, साढ़े ये प्रॉपर्टी हमारे नाम कब होगी? तो वकील बताता है, रोजमेरी फाड़ो, तुम्हारे बाप की जमीन पर एक तगड़ा वाला केस चल रहा है और जैसे ही हम ये केस जीत जाएंगे मैं मिनट से पहले ये प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कर दूंगा। इन तीनों बहनों में सबसे बड़ी रोज होती है जो बहुत इंटेलिजेंट होती है और दूसरे नंबर की मैरी होती है जो कि मॉडर्न ख्यालों वाली लौंडिया थी, और फाड़ो जो सबसे छोटी थी वो एक मेडिकल स्टूडेंट है और जैसे ही उन्हें पैसे मिलेंगे तो फाड़ो अपने मेडिकल कॉलेज जाएगी। इसके बाद अगले दिन रोजमेरी फाड़ो नदी में नहाने जाती हैं और वहां पर दबा के मस्ती करती हैं। नहाने के बाद घर आते टाइम उन्हें एक चेक पॉइंट मिलता है। वहीं एक चीफ मार्को से हमें पता चलता है कि कुछ नक्सलीवादी हमारे गांव में घुस आए हैं, इसीलिए तुम्हें संभल के रहना पड़ेगा। और ये इन्हें इसलिए समझा रहा था क्योंकि ये रोज का सेटर है और ये रोज से रोज भटाभट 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 करता है। अब पूरा दिन मस्ती करने के बाद रोजमेरी फाड़ो थक जाती हैं तो मेरी फाड़ो सोने चली जाती हैं, पर रोज नहीं जाती क्योंकि उसे पता था कि अभी मेरा आशिक मार्को मेरी ढपली बजाने आएगा और मैं तो हूँ ही हरामी, दबा दबा के पिटवा के बजवाऊंगी। इसके बाद इन दोनों ने वो पटका पटकी मचाई जिससे इनकी थकान भी दूर हो जाती है। अब अगली रात जब ये तीनों बैठकर डिनर कर रही थीं तो तभी इन्हें गोली चलने की आवाज़ आती है, जिससे रोज को पता चलता है कि जरूर मार्को और नक्सलियों के बीच में फाइट हो रही है। उसी रात जब मैरी पानी पीने के लिए उठती है तो उसे गेट के बाहर एक मार्लो नाम का नक्सली बुरी हालत में दिखाई देता है, जिसे देखकर मैरी रोज फाड़ो को भी वहां पर बुला लेती है। रोज तो मार्लो को पुलिस के हवाले करने को बोलती है, लेकिन फाड़ो कहती है नहीं, तुम पुलिस को मत बताओ, इसके पैर में गोली लगी है, मुझे इसका इलाज करना होगा। तो रोज मैरी फाड़ो की बात मान जाती हैं और तीनों मिलकर मार्लो के पैर से गोली निकालने में कामयाब हो जाती हैं। उसी दौरान मार्लो मैरी से काफ़ी अट्रैक्ट हो रही थी कि जैसे अभी मार्लो का हैंडपंप गटक जाए। उसके बाद जैसे ही मार्लो को होश आता है तो वो घर में छानबीन करना शुरू कर देता है, जहां उसे एक ड्रॉअर में प्रॉपर्टी के पेपर और कुछ केस के पेपर मिलते हैं, लेकिन वो कुछ भी नहीं चुराता क्योंकि वकील जब उन तीनों बहनों को बता रहा था कि जो तुम्हारी विवादित जमीन का केस चल रहा था वो मैंने जीत लिया है और अब मैं तुम तीनों का नाम तुम्हारे बाप की प्रॉपर्टी में डाल दूंगा, और ये सारी बात मार्लो भी सुन लेता है। यहीं पर हमें मार्लो के बैकग्राउंड से पता चलता है कि जिस जमीन के बारे में अभी बात हो रही थी वो जमीन मार्लो की थी। दरअसल मार्लो के बापू ने रोजमेरी फाड़ो के बापू से अपनी जमीन के बदले उससे लोन ले रखा था, लेकिन जब वो पैसा नहीं चुका पाए तो उन्हें अपनी जमीन गंवानी पड़ी। इसी वजह से मार्लो के बापू ने सुसाइड कर लिया था, जिस वजह से मार्लो अपने बापू का बदला लेने रोजमेरी फाड़ो के घर आया है। उसी रात मार्को रोज से भटाभट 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 करने आता है, जहां वो रोज को रोज बना देता है।
और वहीं ये सारा कार्यक्रम मार्लो भी अपनी आंखों से देख रहा होता है। मार्लो भी कम नहीं था, ये सारा इन तीनों बहनों के कैरेक्टर का पता लगा रहा था कि साड़ी कौन कैसी है, ताकि वो इन तीनों को अपने जाल में फंसाकर उनकी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ले। तो इसीलिए वो नाश्ते के टाइम रोजमेरी फाड़ो से झूठ कहता है कि मैं यहाँ पर हाइकिंग के लिए आया था और पुलिस वालों ने मुझे नक्सली समझकर मुझ पर फायरिंग कर दी। उसी टाइम हम देखते हैं कि मैरी अपने पैरों से मार्लो के पैरों को सहला रही होती है। अब ये देखकर मार्लो समझ जाता है कि मैरी को अपने काबू में करना बहुत आसान है, लेकिन वो सबसे पहले फाड़ो को अपने प्यार में फंसाता है। जब मार्लो नहा रहा होता है तो वो फाड़ो से कहता है, फाड़ो तुम मेरी मैल रगड़ दो। और जब फाड़ो मार्लो की मैल छुटा रही थी तो वो सब मैरी भी देख लेती है, जिससे वो गुस्से से भर जाती है और फाड़ो को डांट कर वहां से भगा देती है। उधर दूसरी ओर रोज को अपने ड्रॉअर में पैसे नहीं मिलते तो वो मैरी का ड्रॉअर चेक करती है, जहां उसे अपने पैसे मिल जाते हैं। ये देखकर रोज को लगता है कि मैरी सारे पैसे लेकर शहर में बसना चाहती है, इसी वजह से इन दोनों में तगड़ी वाली तू तू मैं मैं तू तू मैं मैं हो जाती है। लेकिन असल में ये सारा कांड मार्लो ने ही किया था। अगले दिन जब मैरी किचन में आती है तो वो वहाँ पर मार्लो को देखती है। यहाँ पर मार्लो ने मैरी के लिए ब्रेकफास्ट बनाया होता है, क्योंकि रोज फाड़ो के साथ मार्केट गई थी। तो अब इस मौके का फायदा उठाकर मैरी मार्लो को अपने गन्ने के खेत में ले जाती है। अब गन्ने के खेत के बारे में इतिहास गवाह है कि जो जो गन्ने के खेत में गया है वो या तो गन्ना लेकर आया है या गन्ना देकर आया है। तो अब क्या था, यहाँ मार्लो ने मैरी को वो गन्ना दिया वो गन्ना दिया कि वो उसके गन्ने की जबरा फैन होकर गन्ने का जूस भी पी जाती है। ये सब कांड मचाने के बाद मैरी मार्लो के साथ घर में आती है। वहीं मैरी के कपड़ों पर मिट्टी देखकर फाड़ो समझ जाती है कि ये साढ़े खेतों में खेत नहीं बल्कि एक दूसरे का खेत जोत कर आ रहे हैं, यानी कि ये दोनों पेलम पिलाई करके आ रहे हैं। उसी रात मार्लो मैरी के रूम में आता है तो मैरी कहती है, बेबी मेरा स्पा मालिश कर दो। तो फिर मार्लो जापानी तेल उठाता है, हाथों में लगाता है और मल देता है। लेकिन जल्द ही मैरी को इस ऑयल से एलर्जी होने लगती है और वो कसकर चिल्लाने लगती है। तो मैरी की आवाज़ सुनकर वहां पर रोज फाड़ो भी आ जाती हैं। अब मार्लो बचने के लिए सारा इल्जाम रोज पर लगा देता है और कहता है कि रोज ने ही तेल में कुछ मिलाया था, जिससे रोज मेरी में दोबारा से लड़ाई हो जाती है। इसके बाद मार्लो रोज को आधी रात दारू पीते हुए देखता है तो वो रोज से कहता है कि बाबू तुम टेंशन मत लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। यहाँ रोज काफ़ी इमोशनल होती है। वो मार्लो से कहती है कि मैं तो अपनी दोनों बहनों का अच्छे से ख्याल रखना चाहती हूँ, लेकिन फिर भी हम में फाइट हो गई। अब ये बात चली रही थी कि तभी वहाँ पर मैरी आ जाती है। इन दोनों को एक साथ देखकर मैरी को लगता है कि रोज मार्लो के सामने रोकर उसे पटाने की कोशिश कर रही है, इसलिए वो दोबारा से रोज को उल्टा सीधा बोल देती है। अब अगली सुबह मैरी मार्लो के रूम में आकर नंगी धड़ंगी होने लगती है। तो मार्लो कहता है, अबे ओ सुन तो ले, पागल हो गई है क्या, मुझे अभी नहीं करना, पहले तू जाके अपनी बहन रोज से माफी मांग। ये सुनकर वो रोज पर गुस्सा हो जाती है, क्योंकि उसे लग रहा था कि रोज ने फिर से मार्लो को मेरे खिलाफ भड़का दिया है। यहाँ बातों बातों में इन दोनों में हाथापाई शुरू हो जाती है। तो जैसे तैसे फाड़ो उन दोनों को शांत करती है और खुद रोते हुए बाहर चली जाती है।
ये देखकर मार्लो फाड़ो को संभालने के लिए उसके पीछे जाता है और फाड़ो को समझाते समझाते वो उसे बताता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। अब फाड़ो एक साफ दिल की मासूम डॉक्टर थी जो उसकी मीठी बातों में आ जाती है। तो अब यहीं से इन दोनों का अफेयर चालू हो जाता है। ये दोनों काफी सारा टाइम एक साथ बिताने लगते हैं, जिसमें चुम्मा चाटी, पेलम पाली, मस्तीबाजी सब शामिल होता है। अब इन दोनों की बढ़ती नजदीकियों को देखकर रोज तो बहुत खुश होती है, लेकिन मैरी के पिछवाड़े में आग लगी थी, इसलिए उसने एक रात फाड़ो के खाने में कांच के टुकड़े मिला दिए, जिससे फाड़ो के मुंह का बब्बू घोसा बन जाता है। वैसे मार्लो ने मैरी को दिन में टूटे हुए कांच के टुकड़ों को फेंकते हुए देखा था, लेकिन ये बात उसने किसी को भी नहीं बताई। अब अगले दिन रोज मैरी और मार्लो को मार्केट में सब्जियां लेने के लिए भेजती है, क्योंकि फाड़ो की तबीयत ठीक नहीं थी। मार्केट में एक बूढ़ी औरत मार्लो को थॉमस कहकर पुकारने लगती है, जिससे मार्लो डर जाता है और कहता है, अरे अम्मा ना जान ना पहचान, मेरा नाम थॉमस नहीं है मार्लो है, बता दो मारनी है तो छह लंबा छह मोटा है। लेकिन ये सुनकर मैरी समझ जाती है कि सारा कुछ तो गड़बड़ है। लेकिन वो ये सब भूलकर घर आते वक्त मैरी मार्लो से कहती है, बाबू मेरी गुफा में हैंडपंप नचा दो। तो फिर मार्लो कार में ही अपना हैंडपंप नचाना शुरू कर देता है। अब घर पहुंचते ही फाड़ो मार्लो के कपड़ों को देखती है तो उसे शक होता है कि ये साड़े फिर से कांड मचा के आ रहे हैं। पर फाड़ो मार्लो के प्यार में इतनी पागल हो गई थी कि उसे लगता है कि उसकी बहन उसे जलाने के लिए ऐसा कर रही है। वहीं दूसरी ओर मैरी मार्लो के रूम में छानबीन कर रही होती है, तभी उसे मार्लो के पर्स में उसकी आईडी मिलती है, जिसमें उसका रियल नेम थॉमस ही था। इसके बाद मैरी ये बात सबको बता देती है कि ये साड़ा हमारा पागल बना रहा है। तो मार्लो उन्हें अपनी कहानी बताता है कि कैसे उसके फादर ने तुम्हारे बापू से लोन लिया था, लेकिन लोन ना भर पाने के कारण उन्होंने अपनी जमीन गंवा दी और खुद जहर खाकर मर गए। इसीलिए मैं अपने बापू का बदला लेने के लिए नक्सलियों के ग्रुप में शामिल हो गया था, लेकिन जब मुझे पता चला कि तुम्हारे बापू मर गए तो मैंने तुम तीनों से बदला लेने की सोची, लेकिन जब मैंने तुम तीनों को जाना समझा और फाड़ों से प्यार हुआ तो मेरा दिल बदल गया और अब मैं तुम्हारे साथ मिलकर ही रहना चाहता हूँ। वहीं मैरी ये सब सुनकर चिढ़ जाती है तो वो सबको बता देती है कि आज मार्केट से घर आते वक्त हम दोनों ने कार में ही भटाभट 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 किया था। अब ये सब सुनने के बाद मार्लो अपना सिर नीचे झुका लेता है। ये देखकर फाड़ो समझ जाती है कि पेलम पिलाई हुई है, तो वो नाराज होकर वहां से चली जाती है। लेकिन अभी भी किसी ने मार्लो को घर से नहीं निकाला था, तो मैरी खुद मार्को के पास जाकर उसे मार्लो के बारे में सब कुछ बता देती है। ये सुनते ही मार्को अपनी जिप्सी लेकर मैरी के साथ घर के लिए निकल जाता है। वहीं रास्ते में मैरी को जिप्सी में मार्को की फैमिली फोटो मिलती है, जिसे देखकर वो समझ गई कि ये साड़ा मैरिड होने के बाद भी मेरी बहन रोज के साथ गुलछर्रे उड़ा रहा है। जब मैरी मार्को से ये बात पूछती है तो वो कहता है, तुझे क्या लगा मैं तेरी बहन से प्यार करता हूँ? नहीं, टाइम पास कर रहा हूँ और मार्लो के पकड़े जाने के बाद मैं अपनी फैमिली के पास चला जाऊंगा। ये सुनकर मैरी ने मार्को का फोन लिया और वो जिप्सी से उतर कर खेतों की तरफ भाग गई। तो मार्को भी मैरी के पीछे जाता है। पहले तो उसने मैरी की जम के बजाई और उसके बाद बड़ी बेरहमी से मैरी का गला काट कर मार दिया। अब जब सुबह रोज फाड़ो को मैरी की डेड बॉडी मिलती है तो वो बहुत रोती हैं। उसी दौरान मार्लो फाड़ो को संभालता है। मार्लो की अच्छाई देखकर फाड़ो उसे माफ कर देती है। उसी रात मार्को रोज के साथ भटाभट भटाभट करने आता है, लेकिन मैरी की डेथ की वजह से रोज का मूड ऑफ था। तो मार्को घर वापस जाने का बोलकर मार्लो को ढूंढने लगता है और उसे मार्लो मिल जाता है, जिसे वो बहुत मारता है। तभी ये सब देखकर रोज मार्को को पिघलाना शुरू कर देती है ताकि वो मार्लो को छोड़कर उस पर ध्यान दे, जिससे मार्लो वहां से भाग जाए और होता भी यही है। इसी बीच मार्को समझ जाता है कि रोज ने उसका पागल बना दिया है, तो वो जल्दी से मार्लो को ढूंढने लगता है। पर मार्को ने गलती से अपनी गन रोज के कमरे में ही छोड़ दी थी। तो रोज उस गन को उठाकर मार्को पर पॉइंट करके पूछती है कि तूने मैरी को क्यों मारा, क्योंकि मैरी तुझसे मिलने गई थी और उसके बाद ना वो आई और ना ही तुम आए। तो मार्को बड़ी ही चालाकी से रोज को बेवकूफ़ बनाकर उससे गन ले लेता है और वो जैसे ही उसे मारने वाला था तो तभी फाड़ू पीछे से उस पर हमला कर देती है, जिससे मार्को भन्नास आ जाता है और उन्हें सब सच बता देता है कि उसने ही मैरी को जान से मारा है और अगर तुम लोग मुझे मार दोगे तो मेरी आर्मी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगी। अब ये सुनकर रोज को गुस्सा आ जाता है तो वो मार्लो की बॉडी में आयरन की क्वांटिटी बढ़ा देती है और अब वो जानती थी कि सुबह होते ही आर्मी वाले घर पर आने वाले हैं, इसलिए उसने फाड़ो और मार्लो को वहां से जाने को कहा, क्योंकि उसे अपने ऊपर भरोसा था कि वो उन आर्मी वालों को संभाल लेगी। और यहीं पर यह movie खत्म हो जाती है। दोस्तों, इस movie का नाम panibugho है, जो कि साल 2023 में रिलीज हुई है। अगर आपको मेरा एक्सप्लेन पसंद आया हो तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। और अगर आपको ये movie देखनी है तो आप हमारे टेलीग्राम के चैनल से देख सकते हो।